सवाल ब्रिटिश सरकार ने जून 1948 तक भारत छोड़ने का फैसला किया और घोषणा की। ए 1946, बी फरवरी 1947, सी अप्रैल 1947, डी जून 1947। सही उत्तर है बी फरवरी 1947। सवाल भारतीय स्वतंत्रता के समय ब्रिटिश सम्राट थे। A George V, B George V, C King Edward सप्तम, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी जॉर्ज वी. सवाल भारत को स्वतंत्रता मिलने के समय ब्रिटेन में निम्नलिखित में से कौन सा दल सत्ता में था? A Conservative Party, B Labour Party, C Liberal Party, D Socialist Party. सही उत्तर है बी लेबर पार्टी। सवाल जब भारत को स्वतंत्रता मिली तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? A Winston Churchill, B Clement Attlee, C Harold Macmillan, D उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी क्लेमेंट एटली। सवाल Lord Mountbatten विशेष निर्देश के साथ वायसराय के रूप में भारत आए। ए भारतीय उपमहाद्वीप को संतुलित करें। बी यदि संभव हो तो भारत को यूनाइटेड रखें। सी पाकिस्तान के लिए जिन्ना की मांग स्वीकार करें। डी कांग्रेस को विभाजन स्वीकार करने के लिए राजी करना। सही उत्तर है बी यदि संभव हो तो भारत को यूनाइटेड रखें। सवाल कौन सी योजना भारतीय स्वतंत्रता का मंच बनी? ए क्रिप्स योजना, बी वेवल योजना, सी Mountbatten योजना, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है सी Mountbatten योजना। सवाल Mountbatten योजना का आधार बना। ए ब्रिटिश शासन की निरंतरता, बी सत्ता का हस्तांतरण, सी देश का विभाजन, डी सांप्रदायिक समस्याओं का समाधान।
सही उत्तर है सी देश का विभाजन। सवाल Mountbatten योजना जून उन्नीस सौ सैंतालीस में निम्नलिखित में से किस प्रांत में जनमत संग्रह का प्रावधान किया गया था? ए सिंध, बी बलूचिस्तान, सी उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी। सवाल ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पारित किया। ए जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, बी जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, सी अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, डी अगस्त उन्नीस सौ छियालीस। सही उत्तर है बी जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। सवाल भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को लागू हुआ। ए चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, बी दस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, सी अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, डी चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। सही उत्तर है सी अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। सवाल उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को संप्रभुता के हस्तांतरण के सूत्र के रूप में जाना जाता था। ए डूरंड योजना, बी मॉर्ले मिंटो सुधार, सी Mountbatten योजना, डी वेवल योजना। सही उत्तर है सी Mountbatten योजना।